लोगे मांद ते थे कि हो सकता है कि नेता प्रतिपक्स बनने के बाद सीर रहूल गांधी परिपक्को होंगे लेकिन मुझे ये बोलते वे त्यंत खेद की अनुभूती हो रही है कि उनका बयान अभी बचकाने से उभर नहीं पाया है एक अप्रिपक्को है बुद्ध का ब्यक्ति ही इस प्रकार की बचकाना बयान बाजी करेगा हिंदू भारत का मूल समाज है भारत की आत्मा है स्वामी बिवेकानंद जी ने कहा था कि गर्व से कहो हम हिंदू है हिंदू कोई जाती सुचक सब्द नहीं है कोई संप्रदाई सुचक सब्द नहीं है मत और पंथ से अलग भारत की मूल आत्मा है से राउल गांधी के इस बयान ने जिसमें हिंदू को बारे में जो टिपणिया की है यहाँ सत्य से परे भारत की मूल आत्मा को लोहलुहान करने जैसा है भारत माता के लोहलुहान करने के इस प्रकार के दुर्भाग्यपूर बयान के लिए से राउल गांधी को देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए राउल गांधी के इस बयान से जिन लोगों ने प्रत्यक्स अप्रत्यक्स रूप से राउल गांधी के बारे में कोई ब्रहम पाला होगा उनका ये भर्म अवस्षिट कूड़ गया होगा मैं सिराहुल गांधी के इस प्रकार के बक्तब्ब की मिंदा करता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी से कहता हूँ कि वारा सिराहुल गांधी से भारत की जनता से माफी मांगने के लिए कहें अब किस तरीके से बास्ट के नाम पर लोगों का कोड़ कोड़ की लिए कि करमण की अगर उनको माफ़जा नहीं दिया आप किस तरीके से देखने कितरा सत्य से परेड़ गांधी के दोनों बयान इस बात के प्रमान है कि इनको सत्य से कोई वास्ता नहीं है हमने लोगसभा चुनाओ कैमपेन के दोरान भी देखा है अनलगल परियाप प्रकलाप करके नोंने जिस परकार की गुमरहा करने वाले बक्तब दे थे जोटे बक्तब दे थे सम्विधान का गला घोटने वाले लोग सम्विधान के बारे में गुमरहा करने वाले बक्तब देने के लिए बिदेशी पैसे के बन पर चुनाओ को प्रभावित करने का इन्होंने प्रियास किया एक फरजी बौन्ड भरवा करके भारत की माताओं को बेहनों को इन्होंने गुमरहा करने का कारे किया और आज जो बियान फिर से से राहुल गांदी ने दिये हैं वेत्यंत निंदनी हैं और सर्मनाग दे अयोध्या को उसकी पैचान से बंचित किस ने किया था कैससनी की इंडी गडवंदन से जुड़ेवे लोग इसके लिए जम्यदार है से राहुल गांदी और उनके सहयोगी इस बात के लिए जम्यदार है जिन्होंने नकिवल अयोध्या को बनवास दिया था बलकि सर्यू मैया के जल को भी रखत रंचित करने का कारे किया था कौन नहीं जानता है कि अयोध्या को उसकी पैचान से बंचित करने का कारे आजादी के बाद से ही लगातार कॉंग्रेस करती रही राम लला के मंदिर पर ताला लटकाने का काम किया था हिंदों को पूजा करने से बंचित करने का काम कॉंग्रेस ने किया था और आज जब अयोध्या अपने बैभाव की पुनरस्थापना के लिए फिर से पुरी दुनिया को अपने और आकर सित कर रही है तो कॉंग्रेस कैसे इसको अच्छा मान सकती है सिराहुल गांधी का वयान जोट का एक पुलंदा है सच्चाई ये है अयोध्या के अंदर 1733 करोड रुपिये केवल मुआवजिय के रूप में अयोध्या वास्चियों को प्रदेश सरकार ने मुपलब्द करवाए है चाई वह भक्ति पथो, राम पथो, जनम भुमी पथो चाई वह एयरपोर्ट के निर्मान का हो चाई वह 14 कोशी परिकर्मा के मार्ग का हो एक-एक वहाँ के नागरिक को जिसके नाम पे जमीन थी, जिसके नाम पे दुकान थी जिसके पास दुकान का पजेशन था उन्हें प्रॉपर कंपंसेशन दिया गया प्रॉपर कंपंसेशन देने के साथ ही जो दुकाने थी जो अपने पीछे दुकान बना सकते थे उनके लिए उस प्रकार की F.A.R. में छूचूचूच छूड़ दी गई जिन लोगों के पास उस प्रकार की स्पेस नहीं थी उनके लिए मर्टि लेवल कॉंप्लेक्स बना करके वहाँ पर उन्हें सौपिंग कॉंप्लेक्स में उन्हें स्थान देने की कारकारे को आगे वढ़ाया गया सिराहुल गांधी के बयान सब्ते से परे हैं जूट का एक पुमंदा है उत्तरप्रदेश और अयुद्या को बदनाम करने की साजी से और भारत की छबी को अयुद्या धाम की छबी को दुनिया के अंदर खराब करने की अपनी उसमानसिक्ता का हिस्सा है जो एक्सिटेंटल हिंदू लगातार आजादी के बाद से करते रहे हैं लेकिन इसके पुमंदाब समय आने पर अयुद्या की जनता भी और देश की जनता भी कॉंग्रेस पार्टी और इंडिक अड़बंदन को देगी तो मुखे मंत्री योगी आदितनाद को आप सुन रहे थे राहूल गांधी ने जिसरे से बयान दिया है आज इस संसत में हिंदू को लेकर उसको लेकर उन्होंने निशाना साधा है और काया कि गर्ब है कि हम हिंदू है बयान दिया है